आज हम आपको मध्यप्रदेश की बिजली अपूर्ती में सुधार के लिए निर्माना धिन एक महत्वपूर्ण अंतर राजिय विद्यूत पारेशन परियोजना के बारे में जानकारी देने जा रहे है। अपनी सम्रुप्द सौस्कृती और प्राफूर्तिक सुंदर्ता के लिए जाना आजाने वाला राज्य मध्यप्रदेश अब प्रगती की राह पर है इंटर्स्टेट पावर ट्रांस्मिशन प्रोजेक्ट इस विडियो में हम आपको इस प्रोजेक्ट के महत्वपूर्ण पह इमार में एक अग्रणी नाम है M.E.L का चयन वीदिया आधारित प्रतिसपर्दी बोली TBCB के माध्यम से किया गया था यह चयन दक्षता और उत्रुष्टता के प्रती कंपनी की प्रतिबद्दता को दर्शाता है इस योजना का लक्ष मध्यप्रदेश के लगभग सभी श चेत्र में 17 नए सबस्टेशन बनाए जाएंगी इस परियोजना के माध्यम से 394 प्वर्ग किलोमेटर चेत्र में ट्रांस्मिशन लाइनों का निर्मान किया जाएगा इन सबस्टेशनों में भोपाल में मंत्रालय के पास बनने वाला 132 केवी गैस इंसुलेटेड सबस्टे देकर रख रखाव तक का काम शामिल है इन ट्रांस्मिशन लाइनों में मध्य और पश्चिम मध्यप्रदेश में 1332 केवी और 322 केवी सबस्टेशन शामिल होंगे कमपनी 35 बर्शों तक मध्यप्रदेश में ट्रांस्मिशन परियोजना के निर्मान सामित्व, संचालन और परियोजना राज्य को एक आधुनीक और अधिक विश्वस्निय विद्यूत पारेशन प्रणाली प्रदान करेगी जो मध्यप्रदेश के उर्जा बुनियादी धार्चे की रिड होगी इसका मतलब होगा कि बिजली कटोती कम होगी हर जग बहतर उर्जा संचरन होगा और लोगों के जीवन की समगर उन्वत्ता में सुधार करने में मदद मिलेगी नीमित विद्यूत आपूर्ती से गुरू उद्योग से लेके बड़े उद्योगों को बड़ावा मिलेगा लोगों को रोजगार मिलेगा और राज्य के आर्थिक विकास में भी योगदान होगा इतना ही नहीं यह सुनीशित बीजले आपूर्ती योजना राज्य का विकास राज्य के कार्बन पधिचिन्नों को कम करने और मध्यप्रदेश को परियावरण अनुकुल बनाने का मार्ग भी प्रशस्त करती है अन्तर राज्य विद्धुत पारिशन परियोजना मध्यप्रदेश के लिए उज्वल एवं आर्थिक विकास लेके आएगी एमियाईल की उतकुरुष्टता के प्रति प्रतिवत्तता की कारण मध्यप्रदेश प्रगती और विकास की और बढ़ रहा है